हेलो फ्रेंड्स मैं हूं गणेश और मेरे चैनल में आप सभी को फिर से स्वागत करता हूं तो आज बनाते हैं मिक्स वेजटेबुल का एक नेया रेशिपी और इसे हम बिल्कुल नेया तरीका से बनाएंगे यह खाने में बहुत ही स्वाधिश लगता है और इसमें कोई भी स्पेशल इंग्रिडेंस यूज नहीं करेंगे जैसा की काजू और पिन्याट का पेस्ट डालते हैं होटल में हम हम बिल्कुल इसा यूज नहीं करेंगे हम घर में जो भी कमन मसला है उसी से हम बनाएंगे यह खाने में बहुत ही टेस्ट लगेगा आप ज़रूर इसे ट्राय करें आपको बहुत ही अच्छा लगेगा तो अभी हम वेजटेबुल को थोड़ा फ्राय कर लेते हैं इसे हम ड फ्रायल तसे टाइम लगता है तो इसलिए हम आलुक डाल देते हैं और इसे तोड़ा एक और धो मिनीट यहचे फ्राय कर लेते हैं मरी से तोड़ा वाथ वेजटेसेपों हम डाल देते हैं आदु कर लेते हैं यह जो सारे प्रोसेस है आपको वेजिटेबूल फ्राइए करने के लिए पांच मिनिटी लागेगा और इसमें हम डाल देते हैं यह गोवी इस सारे वेजिटेबूल को हम आच्छा से मिक्स कर देंगे और उसमें हम थोड़ा सा सॉल्ट आट कर देंगे इसे हाब क्या स्कून्स सॉल्टं आट कर देंगे और इसे अच्छा से मिक्स कर देंगे और अभी हम डाकम लगा की इसे दो मिनिट के लिए मिजिएम फ्लेम में हमें इसे पकाएंगे अ पर इसे बीच बीच में निकाल कि encourage से उपार नीचे कर देंगे जैसे कि हमारा सारे वेजटेबूल इक्वाली वैल हो जाए इसे ठाकान लगा देता हूं और अब यह जो माटर है इसे भी डाल देंगे क्योंकि फ्रोजन माटर है यह अल्रेडी वैल हुआ है तो इसे ज्यादा टाइम नहीं लगता है वैल होने के अब इसे देख सकते हैं कि हमारा आलू देखिए बॉइल हो चुका है मतलब सारे वेजटेबूल बॉइल हो गया है अभी हम मसला के लिए प्रिपेर करेंगे तो सबसे पहले हम कड़ाई में तीन बड़े चमोस टेल डाल देते हैं तीन बड़े चमोस टेल बहुत ही काफी है हम इसे ज़्यादा नहीं डिणगे कि हमारा घर का खाना है ही और इसमें डाल देते हैं एक एंचिप का डाल चीनी और काली इलाइच शीट जिरा डाल देते हैं और उ piace है जड़े ब्राई और को नहीं हो जाता है है अहां ये बड़े chop ड़ाई हो चका है अभी हम इसमें एक चामोस जिंजर गालिक पेस्ट करदेंगे और इसे वक्तासर प्यास के साथ भून लेते हैं इसका ढूरा कच्छा पंड है जाने तक बोल लेते हैं अभी ग्यास को हम लुकें कर देंगे और इसमे Sud में देते हैं एक बड़े थन्या या आधा बड़े चामौश चली पाउडर या आधा बड़े चामौश धूत राख कलर आने के लिए थोड़ा शाह्म बोल लेते है हमने से किया होता है कि आपका सब्जी का कलोर जो है यह बहुत ही बढ़ जाता है और अभी हम इसमें डाल देते हैं यह दो से मेल का दूद और अभी ग्यास को हम हाई प्ले में रखेंगे और इसे हम एक मिनिट के लिए इसे चलाते रहेंगे यह ज्यादा टाइम नहीं लागेगा क्योंकि हमारा जो ग्यास है तो देखिए हमारा कैसे साइट में कैसे तेल नजर आ रहा है मतलब हमारा पॉर्फेक्ट भून गया है तो अभी हम इसी कंडिशन में टमाटू डाल देंगे अगर हम पहले टमाटू डा पॉर्फेक्ट भून गया है अमारा मसाला अभी हम इसमें जो बेज़िटेबल इसमें आड कर देंगे अगर आपको ज्यादा मसला है तो आप इसे थोड़ा निकाल के रख सकते कोई भी दूसरा सब्जी में भी आप यूज कर सकते हैं अभी हम इसे अच्छा से मिक्स कर दे रखने से और अभी हम इसमें स्वाद अनुसर नमक डाल देंगे पहले से डाला था जितना रिक्वाइड है उतना हम डाल ये अच्छा से मिक्स कर देंगे सारे वेज़िटेबल को आप हम इसमें डाल देते हैं यह कैप सिकम यह हमने शुरूर से नहीं डाला इसलिए कि कि इ किसका बाकिस में बैख यह ब세क कर दो टें ले मिला कि एक बड़ी चामस्य ऐसी अच्छासे मिक्स करने के बाद सब्सक्राइब सब्सक्राइब मित परोगोorni क्या है थे मिक्स करने के बाद हम ईसे और ज्यादा नहीं पाएंगे द suburbs यह अच्छा से मिक्स हो जाए वेजटेबल के साथ और हमारा यह जो मिक्स वेजटेबल सब्जी बनकर रेडी है अखरी में राल देते हैं यह तोड़ा फ्रेस धनिया पता और इसे अच्छा से मिक्स कर देंगे आप इस तरह से जरूर ट्राइब कीजिए आपको बहुत ही लगेगा अगर रेसिपी अच्छा लगा तो मेरा वीडियो को जरूर लाइक करिए और साथ-साथ मेरा चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए तो फिर मिलते हैं दोस्तों और एक नहीं रेस्पी के साथ तब तक के लिए बाई-बाई थैंक्यू भेर मॉच